भाइयों और बहनों, महिलाओं और बच्चों के स्वास्थ्य से लेकर सुरक्षा तक केंद्र सरकार ने नई अप्रोच के साथ काम किया है। नीयत और नीति को हमने कैसे बदला, इसका एक उदाहरण है मिशन इंद्रधनुष। साथियों, देश में टीकाकरण अभियान कई दशक से चल रहा है। दवाइयां आती हैं, टीका लगाने वाले आते हैं, गांव-गांव जाते हैं, पैसे खर्च होते हैं, एडवर्टाइजमेंट होता है, टीवी पे सब होता है। लेकिन दिल्ली में सरकार हो, केंद्र की सरकार हो या राज्य की सरकार हो, पिछली सरकारों की कोशिशों के, भाइयों बहनों, ये जो स्थिति बनी है, ये स्थिति किसी भी हालत में कई दशकों से अभियान चल रहा था, लेकिन वे कोई परिणाम नहीं ले पाए। 2014 देश में टीकाकरण का दायरा 60% तक भी नहीं पहुंच पाया था। जिस रफ्तार और जिस मानसिकता से टीकाकरण चल रहा था, उससे लक्ष्य प्राप्त करने में दशकों लग जाते। ऐसे में हमारी सरकार ने मिशन इंद्रधनुष योजना शुरू की और देश के उन जिलों पर पहले लक्ष्य केंद्रित किया जहां टीकाकरण हो ही नहीं पाता था, जहां अनेक कारणों से टीका लगाने वाले पहुंचते ही नहीं थे। सरकार ने इस कार्य को गति दी, अपने तमाम मंत्रालयों को इस कार्य में लगाया, सामाजिक संगठनों को जोड़ा और आज नतीजा देश के सामने है। साथियों, आज देश संपूर्ण टीकाकरण की दिशा में तेज गति से आगे बढ़ रहा है। अगर हम पहले की सरकार की रफ्तार से ही चले होते तो इस लक्ष्य को प्राप्त करने में अगले दो तीन दशक और लग जाते और तब तक तो कितनी मां, बेटी और बेटों का जीवन बर्बाद हो जाता। साथियों, ये हमारी सरकार के काम करने का तरीका है, ये हमारी कार्य संस्कृति है। गरीब का दुख देखकर, उसकी तकलीफ देखकर हम बिल्कुल जमीनी स्तर पर जाकर फैसले लेते हैं। आप याद रखिए, दूर दराज में रहने वाले लोगों ने वहां के गांवों में किसी ने प्रदर्शन नहीं किया था कि हमारे बच्चों को भी जीवन देने वाले टीके लगने चाहिए।
किसी गरीब ने मांग नहीं की थी कि बच्चों को लगने वाले टीके बढ़ाए जाएं। गरीब का जीवन बचाने के लिए, गरीब के बच्चों का जीवन बचाने के लिए पूरी संवेदनशीलता के साथ ये फैसले हमारी सरकार ने लिए। साथियों, हमारी इस अप्रोच की वजह से अभी तक पूरे प्रदेश में करीब सवा तीन करोड़ से अधिक बच्चों और पचासी लाख से अधिक गर्भवती महिलाओं को टीकाकरण किया जा चुका है। इसमें उड़ीसा के पांच लाख बच्चे और करीब डेढ़ लाख महिलाएं हैं। साथियों, केंद्र सरकार देश के हर नागरिक के स्वास्थ्य की चिंता कर रही है। थोड़ी देर पहले मैं झारखंड में था। आयुष्मान भारत के तहत जो पांच लाख रुपए तक का फ्री मुफ्त में इलाज गरीबों को मिल रहा है, उससे देश के साढ़े छह लाख तो झारखंड में करीब पच्चीस हजार गरीबों को स्वास्थ्य का लाभ मिला है। दुर्भाग्य यह है कि ओडिशा के लाखों गरीब परिवार इससे वंचित है। मैं फिर यहां की सरकार से आग्रह करूंगा, कोई इस योजना से जुड़े और गरीब गरीब को मुफ्त इलाज भारत सरकार दे रही है, उसका फायदा उठाएं।